और इसके बाद गुरु के उन पांचों श्लोकों का उच्चारण करें जो अपने आप में प्रकृति निर्मित हैं, और इन पांचों श्लोकों को भी मैं पहली बार ही उच्चरित कर रहा हूं, जिसमें पूर्ण गुरुतत्व समाहित है और जिसमें गुरु स्वयं अपने शरीर में समाहित हो सकते हैं। हमारा पूर्ण रूप से समर्पण हो जाता है और एक दूसरे से पूर्ण संबंध स्थापन हो जाता है। एक तरह से देखा जाए तो गुरुतत्व अपने आप में जागृत, चैतन्य और विकसित हो जाता है। पूर्वां परेवां मदवं गुरुर्वै चैतन्य रूपं धारं धरेशं गुरुर्वै सतां दीर्घमनैव तुल्यं गुरुर्वै प्रणम्यं गुरुर्वै प्रणम्यम्। अचिन्त्य रूपम अविकल्प रूपम ब्रह्मा स्वरूपम विष्णु स्वरूपम रुद्र त्वमेव परतम परब्रह्म रूपम गुरुर्वं प्रणम्यं गुरुर्वं प्रणम्यम्। हे आदिदेवं प्रभवं परेशां अविचिन्त्य रूपं हृदयास्थरूपं ब्रह्मांड रूप परमं प्रमितं प्रमेयं गुरुर्वै प्रणम्यं गुरुर्वै प्रणम्यम्। हृदयं त्वमेवं प्राणं त्वमेवं देवं त्वमेवं ज्ञानं त्वमेवं चैतन्य रूपमपरं त्वहि देव नित्यं गुरुर्वै प्रणम्यं गुरुर्वै प्रणम्यम्। अनादि अकल्पिर्पवां पूर्ण नित्यं अजन्माम् अगोचर अदिर्वाम अनित्यम् अदैवां सरिपूर्णमदैव रूपं गुरुर्वै प्रणम्यं गुरुर्वै प्रणम्यम्।